कुरुक्षेत्र जिला के गाउं बारना में विजली विभाग की ताबर तोड़ छापिमारी और केस दर्ज को लेकर यहां के किसानों में भारी आक्रोश बना हुआ है इसी के चलते आज किसानों ने बिजली करमचारियों के खिलाफ मोर्चा खुलते हुए लामबंद और कुरुक्षेत्र विश्वेदले आदर शिताना का घ्राव किया वहीं किसानों के भारी विरोध को देखते हुए आदर शिताने पर भारी वैरिकेटिंग के साथ पुलिश कोर्स और सी आर पी एफ की टुकडी तेहनात की गए इन प्रदर्चनकारी किसानों की मांग है कि गाउं में दिरात को छापे मारी ना की जाए और छे लोगों पर दर्ज केसों को वापस लिया जाए नहीं तो वो बड़ा आंदूलन करने को मजबूर होंगे को विजली विभाग ने सुबह जब लोग सो रहे थे तो उनके घर चापे मारने का काम किया है जबकि सब को अच्छी तरह पता है कि सब मीटर गाम के घरों के बाहर लगे हुए है उसके बावजूद भी विजली विभाग के लोगों ने जहां जिस समय घर में अकेली इस्त अधियों के आज के लिए जो बार्ना गाओं में 25 दसको मुकदमे दर्ज हुए थे बिजली वालों चापा मारे था मीटर कम से कम 200-300 मीटर दूर है जो बिजली का मिटर लगा और उसके कर में आके शापा मारते हैं अकेली ओरत होती है तो क्या मतलब बिजली वालों का जब जाते हैं वालों के जाके रात को डेड़ दो बजे पूलिस वालों कूच जाते हैं कांध पाना देखिये आज बारत को किसान यूजियन ने आधर स्थाने का गहराव का एलान कर रखा था जिसके चलते बीते दिन 25 तारीक को बारणा गाउं के अंदर बिजली करमचारियों दुआरा आधी रात को चापा मारा जाता है जिसमें अजीब प्रस्थीतियों में व्यक्तियों को प्रेशान किया जाता है महिलाओं को प्रेशान किया जाता है पहले उन्हें पीटा जाता है और फिर जब गाउं के लोगों दुआरा विरोध किया जाता है और उनके खिलाप कारवाई की मांग की जाती है तो पुलीस परसासन उनके खिलाप जुटे मुकदमें दर्ज कर देता है जिसके चलते आज बारतिया किशान यूनियन ने आदर स्थाने अगेराव कर रखा है कि बिजली करमचारियों के उपर नकेल कसे और यह जब मीटर बार लगा रखे हैं तो इनका छापा मारने का मतलब क्या बनता है और जिन किशानों के उपर मुकदमे दर जाओं वापिस किया जाए गौरतलब उत्ये हैं एक महिना पहले गाओं बरना में बिजली विभाग के करमचारी बिजली चोरी पकड़ने पहुंचे थे तो उसी दोरान ग्रामीडों और बिजली करमचारियों के साथ हाथा पाई हो जिसके चलते बिजली विभाग की ओड़ से गाउं के लोगों पर बिजली चोरी का मामला दर्ज करवाय गया। हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।